आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ पेड़े की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना इतना इजी है कि इसे एक बच्चा भी बना ले। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ इतना स्पेशल रेसिपी कि आप लोग इसे घर पे इतना इजी तरीक़ा से बना सकते हैं कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पे एंड तक बने रहें। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन वाला घंटी को प्रेस कर लें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा रेसिपी बनाने के लिए हमने लिया हुआ है mawa. तो ये देखिए, ये एकदम प्योर mawa है। इसे चाहे तो आप घर पे बना सकते हैं या फिर मार्केट से भी ख़रीद सकते हैं। तो इसे स्पेशली मैंने घर पे बनाया है। आप मार्केट से लोगे तो थोड़ा सा वो थोड़ा सा वाइट रहेगा, थोड़ा ज़्यादा सफ़ेद लगेगा। तो नॉर्मली कोई कोई मार्केट में आपको ऐसे भी मिलेगा जैसे मैंने प्योर बनाया हुआ है, इस तरह भी आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो चलिए mawa में हम सबसे पहले ऐड कर देते हैं चीनी। तो चीनी हमने यहाँ पे लिया हुआ है 80 ग्राम से 100 ग्राम के बीच। आप चाहे तो थोड़ा सा कम चीनी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा मीठा भी नहीं करना है, क्योंकि mawa में थोड़ा सा मीठा फ्लेवर ऐड पहले से ही होता है, तो आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा नहीं करना है। और एक बात हाँ, कि हमने यहाँ mawa लिया हुआ है 180 ग्राम के करीबन। हमारा एक लीटर दूध में 180 ग्राम के करीबन mawa निकल जाता है। तो हमने यहाँ पे लिया हुआ है 180 ग्राम के करीबन। आप चाहे तो 200 ग्राम मार्केट से ईजिली ख़रीद सकते हैं और 100 ग्राम चीनी उसमें ऐड कर सकते हैं। और चीनी आपको पीस के ऐड करना है, नॉर्मली ऐसे नहीं डालना है, आपको पीस के ऐड करना है। चीनी आप अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, क्योंकि ज़्यादा चीनी ऐड करने से थोड़ा सा मीठा फ्लेवर ज़्यादा हो जाएगा। देखिए, हमने यहाँ पे जो mawa का जो पेड़ा बना के रखा था उसको हमने बॉल बना लिया था। और बॉल के साथ देखिए, ये तो आपको बताने का ज़रूरत ही नहीं, ये तो आप हाथ से ईजिली कर लोगे। मेरा नेक्स्ट पहले वाला वीडियो में देख सकते हैं कि आप हाथ के बीचों बीच रख के कोई भी चीज़ को हाथ से गोल करना है और उसको बीच से थोड़ा सा प्रेस कर देना है, वो आपका साइज़ आ जाएगा। तो ये साइज़ तो आप इजीली बना ही सकते हो, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। और चलिए इसमें हम थोड़ा सा गार्निशिंग कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने पेड़ा को सारा कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए अब इसमें हम किशमिश के साथ गार्निशिंग कर देंगे ताकि ये देखने में खूबसूरत लगेगा। रेसिपी आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाला घंटी को प्रेस करना ना भूलें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। इस रेसिपी को एक बार आप घर पे ज़रूर बना के ट्राई करें दोस्तों, यकीन मानिए आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा।